नमबर तीन वित्तिय आपातकाल फाइनेंशियल एमर्जेंसी अनुच्छेत 360 समविधान के अनुच्छेत 360 के तहट राश्टपती को वित्तिय आपातकाल की उद्गोषना की शक्ती प्राप्थ है इस अनुछेत के तहट यदि राष्टपती को यह समाधान हो जाए कि ऐसी परिस्थितियां उत्पन हो गई हैं जिन में भारत या उसके राजिक शेत्र के किसी भाग के वित्तिय स्थायत तोया साख को खतरा है तो वह वित्तिय आपातकाल की उद्गोशना कर सकता है ऐसी उद्गोशना के लिए वही अवधि निर्धारित है जो द्वतिय प्रकार के संकटकाल अर्थात राष्टपती शासन की उद्गोशना के लिए है अर्थात उद्गोशना का संसत के दोनों सदनों के द्वारा पारित संकल्पों के द्वारा दो माह के भीतर अनुमोदन आ ठक के तीस दिन के भीतर इसका अनुमोदन अनिवारे होगा। इस प्रकार की उद्गोषणा की स्थिती में राश्टपती को अधिकार होगा कि वह आर्थिक द्रिष्टिकोंड से किसी भी राज्य सरकार को आदेश दे सकता है कि राज्य के सभी वित्य विधेयक उसकी स्विक कर सकता है। वित्य आपातकाल की स्थिती में संग तथा राज्य सरकार के अधिन समस्त अधिकारियों जिन में उच्चतम तथा उच्चनयाले के न्यायाधीश भी शामिल हैं के वेतन भत्तों में कटवती की जा सकती है। देश में वित्य आपातकाल की स्थिती अभी तक न नहीं उत्पन हुई है।